नमस्कार YouTube channel N universe double two में आपका स्वागत है। जब कभी भी हम किसी मॉल या फिर मल्टी स्टोरिंग बिल्डिंग में जाते हैं, वहाँ पर एलिवेटर या फिर लिफ्ट का प्रयोग करते हैं और कभी-कभी यह भी सोचते हैं कि एलिवेटर और लिफ्ट कैसे काम करते हैं, लेकिन बिना एलिवेटर और लिफ्ट के बहुमंजिला इमारतें अनकंफर्टेबल हो जाती हैं। तो बात करते हैं इस वीडियो में DIRECT ACTING HYDRAULIC LIFT के बारे में। HYDRAULIC LIFT एक ऐसा डिवाइस है जिसका प्रयोग पैसेंजर या फिर सामान को एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पर पहुंचाने के लिए किया जाता है मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स में। दुनिया का पहला एलिवेटर का डिज़ाइन पैसेंजर के लिए वर्ष 1743 में फ्रांस के पंद्रहवें राजा किंग लुइस के महल में किया गया था, लेकिन यह सफल नहीं रहा। उसके बाद वर्ष 1850 में स्टीम और हाइड्रोलिक एलिवेटर्स का निर्माण हुआ, लेकिन इसके दो वर्ष बाद अठारह सौ बावन में एलिवेटर के इतिहास में पहली बार दुनिया की पहली सुरक्षात्मक एलिवेटर बनाने का श्रेय इलीशा ग्रेव्स ओटिस को जाता है। और पहली एलिवेटर जो पैसेंजर के लिए प्रयोग की गई अठारह सौ सत्तावन में न्यूयॉर्क में, और इसको एलिसा ग्रेव्स ओटिस ने ही इंस्टॉल किया था। तो इस प्रकार से HYDRAULIC LIFT का इन्वेंशन हुआ। अब बात करते हैं HYDRAULIC LIFT किस प्रिंसिपल पर काम करती है। HYDRAULIC LIFT पास्कल लॉ के प्रिंसिपल पर एक्ट करती है। पास्कल लॉ का प्रिंसिपल क्या कहता है कि जब भी आप लिक्विड में किसी एक पॉइंट पे प्रेशर अप्लाई करते हैं तो वह प्रेशर सभी डायरेक्शन में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, यह पास्कल लॉ कहता है। और इसी प्रिंसिपल के आधार पर HYDRAULIC LIFT काम करती है। HYDRAULIC LIFT दो टाइप की होती है, DIRECT ACTING HYDRAULIC LIFT और SUSPENDED HYDRAULIC LIFT. और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे DIRECT ACTING HYDRAULIC LIFT के बारे में। तो बात करते हैं इस लिफ्ट में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। तो सबसे पहले है फिक्स्ड सिलेंडर। यह सिलेंडर फ्लोर की वॉल के साथ फिक्स होता है और जहां पर स्लाइडिंग रैम रेसिप्रोकेट करती है जब हाइड्रोलिक प्रेशर अप्लाई होता है, और सिलेंडर के बॉटम में ओपनिंग होती है जहां से हाइड्रोलिक फ्लूइड एंटर करता है। दूसरा कंपोनेंट है sliding ram. Sliding ram fixed cylinder में फिट की जाती है और स्लाइडिंग रैम अपवर्ड और डाउनवर्ड दोनों डायरेक्शन में रेसिप्रोकेट करती है। उसके बाद तीसरा कंपोनेंट है केज। यह स्लाइडिंग रैम के टॉप पर फिक्स किया होता है और एक कैप्सूल की तरह होता है जिसमें पैसेंजर या फिर सामान रखा जाता है, जिन्हें एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर ले जाना होता है। तो अब बात करते हैं DIRECT ACTING HYDRAULIC LIFT कैसे काम करती है। जब पंप के द्वारा ऑयल को अंडर प्रेशर फिक्स्ड सिलेंडर में भेजा जाता है, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ एक रिजर्वायर है, रिजर्वायर में से दो पाइप की ओपनिंग हुई है, ऊपर की जो पाइप है वहाँ पे वाल्व लगा है और नीचे एक रोटरी पंप लगा है। तो इस रोटरी पंप की मदद से लिक्विड को अंडर प्रेशर फिक्स्ड सिलेंडर में भेजा जाता है। उस दौरान जो ये वाल्व होता है वह क्लोज कंडीशन में होता है और ये जो लिक्विड अंडर प्रेशर है यह रैम पे प्रेशर एग्जर्ट करता है, जिसकी वजह से जो स्लाइडिंग रैम है वो अपवर्ड डायरेक्शन में रेसिप्रोकेट करती है। और इस प्रकार ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर और फिर फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर, इस प्रकार पैसेंजर या सामान को ट्रांस, ट्रांस, ट्रांसफ़र किया जाता है। और जब केज सेकंड फ्लोर पे होती है, फर्स्ट फ्लोर पे होती है, उसको नीचे आके ले, नीचे लेके आना होता है, तो उस समय जो पैसेंजर उसके अंदर होते हैं वो एक स्विच को प्रेस करते हैं और वह एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्विच होता है। उसको प्रेस करने से क्या होगा कि एक सिग्नल आता है, जिस सिग्नल की वजह से जो वाल्व होता है वह ओपन हो जाता है। तो जैसे ही स्लाइडिंग रैम डाउनवर्ड डायरेक्शन में आती है तो इस वाल्व के ओपन होने से क्या होगा, जो लिक्विड इस फिक्स्ड सिलेंडर के अंदर है वो वापस चला जाएगा इस वाल्व से होता हुआ रिजर्वायर में। तो इस प्रकार से जो स्लाइडिंग रैम है वो एक्ट करती है। और इसमें मेनली क्या है कि इसकी एक डिसएडवांटेज होती है कि इस टाइप की जो HYDRAULIC LIFT है उसमें अगर बड़ी इमारत होगी तो उसके मुताबिक ही फिक्स्ड सिलेंडर की लंबाई को रखा जाता है। उदाहरण के लिए अगर बिल्डिंग 20 मीटर ऊंची है तब सिलेंडर 19 मीटर नीचे ज़मीन में डालना पड़ेगा उसकी हाइट के अनुसार। तो इसीलिए इस टाइप की हाइड्रोलिक जो लिफ्ट होती हैं ऊंची इमारतों के लिए उनको प्रयोग नहीं करते हैं, तो उसके लिए SUSPENDED HYDRAULIC LIFT का प्रयोग करते हैं। उसको हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और इम्पोर्टेंट बात, इस टाइप की जो लिफ्ट होती है उसमें जो रैम का स्ट्रोक होता है वह केस के लिफ्ट के बराबर होता है। दोस्तों जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।